क्या आप एक ऐसी पत्नी बनना चाहती हैं जो अपने पति की लाडली पत्नी हो, अपने पति की आंखों का तारा हो, आपके पति आपके साथ हर बात को शेयर करना चाहें, आपको ही अपना सबसे अच्छा दोस्त माने? फ्रेंड्स, इन प्रश्नों का उत्तर अगर हाँ है तो आज की ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज मैं Nidhi Garg आपके साथ सात ऐसे सीक्रेट शेयर करूंगी जिनसे आप जान सकेंगी कि आप अपने पति की लाडली पत्नी कैसे बन सकती हैं, कैसे उनके दिल को जीत सकती हैं। वीडियो को शुरू करूं उससे पहले मैं आपके साथ तीन बातें क्लियर कर देना चाहती हूं। फर्स्ट, हर रिश्ता अलग होता है, इसलिए जरूरी नहीं है कि हर किसी के ऊपर ये सीक्रेट समान रूप से ही लागू हो। सेकंड बात आती है कि आपको अपने पति को समझने और जानने की कोशिश करनी है और उसी के हिसाब से ही अपनी रणनीति बनानी है और ये सीक्रेट आपको वो रणनीति बनाने में आपकी मदद करेंगे। थर्ड, सिर्फ पॉजिटिविटी पर फोकस करना है। जो बात आपको समझ में नहीं आ रही है उसे आपको छोड़ देना है और जो बात आपको समझ में आती है उसी बात को आपको अप्लाई करना है, यानी सिर्फ पॉजिटिव चीजों पर ध्यान देना है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को, ताकि आप जान सके कि अपने पति की लाडली पत्नी आप कैसे बन सकती हैं। जिसमें सबसे पहली बात आपको अपनानी है कि अपने पति के साथ आपको इमोशनली अटैच हो जाना है। जो पति पत्नी आपस में इमोशनली अटैच हो जाते हैं उनका रिश्ता दिन प्रतिदिन गहरा होता चला जाता है। वो एक दूसरे के लव टैंक को फिल करते चले जाते हैं। मैं जानती हूँ कि शादी के शुरुआती दिनों में एक दूसरे के साथ इमोशनली अटैच होना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन धीरे-धीरे हम जब कोशिश करते हैं तो वो काम भी कर लेते हैं और धीरे-धीरे हम अपने पति के साथ इमोशनली अटैच हो जाते हैं। जब हम उनकी लव लैंग्वेज को जान जाते हैं, उनके लव टैंक को हम भरना शुरू कर देते हैं, तो धीरे-धीरे आप अपने पति की लाडली पत्नी बन जाती हैं। जब हम काउंसलिंग के दौरान लड़कियों को सिखाते हैं कि उन्हें अपने पति के लव टैंक को कैसे फिल करना है, तब वो उन बातों को अप्लाई करती हैं और उनके उस लव टैंक को फिल करके वो उनके साथ इमोशनली अटैच हो जाती हैं। तो आपको भी अपने पति की लाडली पत्नी बनने के लिए उनके साथ भावनात्मक रूप से जुड़ जाना है। जब आप एक दूसरे के साथ इमोशनली अटैच हो जाते हैं तब पति आपके साथ अपने मन की हर बात शेयर करना शुरू कर देते हैं, आपके साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करना शुरू कर देते हैं, आपकी हर बात को मानना शुरू कर देते हैं, हर बात को सुनना और समझना शुरू कर देते हैं। आप अपने पति की आंखों का तारा बन जाती हैं, उनकी लाडली पत्नी बन जाती हैं। इसमें दूसरी बात जो आपको ध्यान में रखनी है कि अपने प्यार को जताना कभी ना भूलें। कई बार पत्नियां अपने प्यार को जताती ही नहीं हैं। उन्हें लगता है कि उनके पति बिना बताए ही उनकी बात को समझ जाएंगे। वो देख रहे हैं कि मैं उनके लिए हर काम करने की कोशिश कर रही हूँ, खुद को बदलने की कोशिश कर रही हूँ, खुद को इस घर में एडजस्ट करने की कोशिश कर रही हूँ। लेकिन कई बार पत्नियों को प्यार जताना ही नहीं आता है, तब भी वो अपने पति को प्यार जता नहीं पाती हैं। लेकिन आपको अगर अपने पति की लाडली पत्नी बनना है तो आपको उन्हें प्यार दिखाना भी होगा, जताना भी होगा, क्योंकि जितना आप प्यार जताएंगी उतना ही आपके बीच में अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, आपका तालमेल बढ़ेगा। जितना ज्यादा तालमेल बढ़ेगा उतना ही ज्यादा आपका रिश्ता मजबूत होगा और आप अपने पति की लाडली पत्नी बन जाएंगी। इसमें थर्ड बात जो आपको करनी है कि फिजूल खर्ची बिल्कुल भी नहीं करनी है। कई बार पत्नियां अपने पति की कम सैलरी होती है फिर भी बहुत ज्यादा खर्चा करती हैं, लेकिन जो पत्नियां अपने पति की लाडली पत्नी होती हैं वो बिल्कुल भी फिजूल खर्ची नहीं करती हैं, बल्कि सेविंग पर ध्यान देती हैं। क्योंकि जो पत्नियां अपने पति की कमाई को बचाती हैं, धीरे-धीरे उन्हें बढ़ाती हैं, तब पतियों को वो पत्नियां बहुत ही ज्यादा भाती हैं, क्योंकि पति चाहते हैं कि जो भी कमाकर वो लाकर अपनी पत्नी को देते हैं, उनकी पत्नी उस धन को बचाए, उसे बरकत करे, उसे बढ़ाए, तभी आप अपने पति की लाडली पत्नी बन जाती हैं। जरूरत की चीजों के लिए आपके पति कभी आपको मना नहीं करते हैं, लेकिन फिजूल खर्ची को देखते हुए भी वो आपको कुछ नहीं कहते हैं। लेकिन आपको अगर अपने पति की लाडली पत्नी बनना है तो फिजूल खर्ची बिना कहे ही आपको बंद कर देनी है। इसमें नेक्स्ट बात आती है कि अपने पति को भरपूर रिस्पेक्ट देनी है। जो पत्नियां अपने पति की लाडली पत्नी होती हैं वो हमेशा अपने पति को रिस्पेक्ट देती हैं, क्योंकि रिस्पेक्ट एक ऐसी भावना है जो हम किसी भी व्यक्ति को जितनी ज्यादा देते हैं बदले में हमें भी उतनी ही ज्यादा मिलती है। इसलिए जब हम कि अपने पति के साथ सबके सामने या तो फिर अकेले में सम्मान पूर्वक बात करते हैं, बहुत ही अच्छा उनके साथ बिहेव करते हैं, तब धीरे-धीरे आपके पति आपको रिस्पेक्ट भी देते हैं और आपसे प्यार भी करते हैं। आप दोनों का रिश्ता मजबूत होता चला जाता है और आपका गहरा रिश्ता आपको लाडली पत्नी बना देता है। इसमें नेक्स्ट बात का जो आपको ध्यान रखना है कि अपनी लुक पर ध्यान देना है, अपने आप को फिट रखना है, हमेशा खुद को ग्लैमरस दिखाना है। ना सिर्फ आपको बाहरी रूप से ग्लैमरस दिखना है बल्कि आपको अंदरूनी रूप से भी खुद को फिट रखना है, जिसके लिए आप किसी योगा में जा सकते हैं, जिम में जा सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं, जिससे आपका माइंड रिलैक्स रहेगा और आप अपने गृहस्थ जीवन को बहुत ही अच्छे से चला पाएंगी। इसलिए जो पत्नियां अपने पति के लिए बहुत ही सज संवर कर रहती हैं वो पत्नियां पति को बहुत ही अच्छी लगती हैं। लेकिन कई बार पत्नियां शादी के शुरुआती दिनों में तो बहुत ही सज संवर कर रहती हैं, जब पति घर पर आने वाले होते हैं तब वो बहुत ही खुद को मेंटेन करके रखती हैं, लेकिन धीरे-धीरे वो खुद पर अपना ध्यान देना छोड़ देती हैं, परिवार और बच्चों में ही अपने ध्यान को लगा देती हैं। लेकिन अगर आपको अपने पति की लाडली पत्नी बनना है तो आपको खुद को भी फिट रखना है, क्योंकि जब आप खुद फिट रहेंगी तभी आपके साथ पूरा परिवार फिट रह पाएगा, खुश रह पाएगा, स्वस्थ रह पाएगा। इसलिए अपने पति की लाडली पत्नी बनने के लिए आपको आप फिट रहना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसमें नेक्स्ट बात आती है कि अपने पति को कभी भी ताने नहीं मारने हैं। कुछ पत्नियां ऐसी होती हैं जो अपने पति को बार-बार सुनाती रहती हैं, कोई भी बात उन्हें चुभ जाती है जिसके लिए वो बात-बात पर उन्हें ताने देती रहती हैं। लेकिन जो भी लाडली पत्नियां होती हैं, अच्छी पत्नियां होती हैं, वो कभी भी अपने पति को ताना नहीं देती हैं, उनके मजाक को भी समझती हैं। ऐसे ही एक बार एक पति ने अपनी पत्नी को फोन किया और फोन पर उसने अपनी पत्नी को कहा कि तुम बहुत अच्छी हो। पत्नी ने कहा थैंक यू। पति ने फिर से कहा तुम तो बिल्कुल राजकुमारी जैसी हो। पत्नी बहुत खुशी हुई, उसने कहा थैंक यू सो मच। उसके बाद पत्नी ने कहा कि तुम बताओ क्या कर रहे थे। पति ने कहा मैं तो फ्री बैठा था इसलिए सोचा थोड़ा मजाक ही कर लूं। पत्नी इस बात से खफा हो गई और पति को ताने देने लग गई कि तुम तो मुझे कभी भी तारीफ नहीं करते हैं। लेकिन आपको ये बात समझनी होगी कि अगर आपके पति आपसे मजाक भी कर रहे हैं तब भी इसका मतलब है कि आप pati patni ka rishta थोड़ा सा मजबूत है, गहरा है, क्योंकि जिस रिश्ते में मजाक की गुंजाइश होती है वो रिश्ता बहुत ही प्यारा रिश्ता होता है। इसलिए अपने पति के मजाक को कभी भी ताना ना समझें, ना ही उन्हें किसी भी तरह का ताना आपको देना है। कभी भी अपने पति का कंपैरिजन किसी और व्यक्ति के साथ नहीं करना है, क्योंकि जब पत्नियां अपने पति को ही बेस्ट मानती हैं, उन्हीं से उम्मीद रखती हैं, उन्हीं को पसंद करती हैं, तब वो पत्नियां हमेशा अपने पति की लाडली पत्नियां बनी रहती हैं। उनके मुंह से हमेशा प्रशंसा भरे शब्द निकलते रहते हैं। वो हमेशा अपने पति को हमेशा सबसे ऊपर रखती हैं, उन्हें समय-समय पर मोटिवेट करती हैं, उन्हें आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती हैं। उनके द्वारा किया हुआ कोई भी अच्छा काम उन्हें बार-बार सराहना दिलाता है और वो धीरे-धीरे अपने रिश्ते को मजबूत करती चली जाती है और अपने पति की लाडली पत्नी बन जाती है। इसमें नेक्स्ट बात आती है कि उनकी पसंद और नापसंद का भी ध्यान रखें। कई बार पत्नियां ये जानती होती हैं कि उनके पति को ये काम पसंद नहीं है। ऐसे ही एक लड़की मेरे पास काउंसलिंग के लिए आई। उसने कहा कि उसके बहुत ही लंबे बाल थे, उसके पति को उसके लंबे बाल बहुत ही अच्छे लगते थे, लेकिन उसे खुद को छोटे बाल पसंद थे, जिसके लिए उसने अपने पति की बात को नहीं माना और अपने बालों को कटवा दिया और छोटे बाल रख लिए। लेकिन अब वो बहुत पछता रही थी कि मेरे पति को अगर लंबे बाल पसंद थे तो मुझे नहीं कटवाने चाहिए थे। इसलिए दोस्तों, आपको भी अपने पति की पसंद और नापसंद का ध्यान रखना है, क्योंकि जब आप अपने पति की पसंद और नापसंद का ध्यान रखती हैं तो धीरे-धीरे आप उनकी लाडली पत्नी बन जाती हैं। तो आज के बाद आपको इस बात का ध्यान रखना है कि उन्हें क्या चीज़ पसंद है, क्या चीज़ पसंद नहीं है, उसी के अकॉर्डिंग ही आपको अपने जीवन में उस दिनचर्या को बनाना है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपको अपनी तरह से जीना बिल्कुल ही बंद कर देना है। आपको भी अपनी भी बात वहां पर रखनी है। अगर आपके पति सहमत होते हैं तो आपको भी अपना जीवन जीने का पूरा हक होता है। इसमें नेक्स्ट और लास्ट बात आती है कि अपने पति के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करें। जो पत्नियां अपने पति के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करती हैं, जब पति घर पर आते हैं तो उनके पास बैठती हैं, उन्हें अनडिवाइडेड अटेंशन देती हैं, उनकी बात को सुनती हैं, समझती हैं, तब धीरे-धीरे पति उनके साथ अपने मन की बातें शेयर करना शुरू कर देती हैं। वो अपने पति की सबसे अच्छी दोस्त बन जाती हैं। जब पत्नियां उनके साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करती हैं तो उनका रिश्ता दिन प्रतिदिन गहरा होता चला जाता है। जब एक पत्नी अपने पति के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करती है तो धीरे-धीरे वो पति की लाडली पत्नी बन जाती है, उनकी सबसे अच्छी दोस्त बन जाती है। पति हर समय अपनी उस पत्नी को तलाश करते रहते हैं, उनकी आंखें हर जगह उनको ढूंढती रहती हैं।
फ्रेंड्स, ये तो थी कुछ बातें जिन्हें अपनाकर आप अपने पति की लाडली पत्नी बन सकती हैं। लेकिन फिर भी जैसे कि मैंने कहा है कि हर रिश्ता अलग होता है और कई बार लड़कियों को समझ में नहीं आता है कि हम अपने पति पत्नी के रिश्ते को कैसे मजबूत करें, तो आप हमसे काउंसलिंग भी करवा सकते हैं। नीचे एक स्क्रीन पर नंबर दिया गया है, वहां पर आपको मैसेज करके अपनी बुकिंग करवानी है। कॉल के द्वारा आपकी बुकिंग नहीं की जाती है, इसलिए आपको अगर काउंसलिंग करवानी है तो नीचे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर ही आपको मैसेज करना है और अपनी बुकिंग करवा लेनी है। हम माइंड रिफ्रेमिंग टेक्निक द्वारा पति पत्नी के रिश्तों को मजबूत बनाने में उनकी मदद करते हैं। जो लोग भी काउंसलिंग करवाते हैं उन्हें सोचने की एक अलग दिशा मिलती है, वो अपने जीवन में खूब ग्रोथ करते हैं और अपने रिश्ते को मजबूत बनाते हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो से आपने क्या सीखा वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताना। इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप पति पत्नी का रिश्ता हमेशा मजबूत बना रहे, आप अपने पति की लाडली और प्यारी पत्नी बन जाएं और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।